वैटर की एक लाइन है जब आखों में थामने आ जाए तुझे सारे दरद हेलो एवरिवन वेलकम बेक टू माई न्यूव लोग अभी मैं बहुत ज्यादा लेट हो रहा हूं डिरेक्ट मिलता हूं कमपनी में तो अभी कमपनी पहुँच गया हूं मैं तो रात को कान में पेन था और वो सुबैत कम की बजाए थोड़ा ज्यादा ही मिला काम करने का ज्यादा मन नहीं था ना तो मैं कुछ खा के आया हूं और ना ही कुछ बना के लाया हूं आज लाया हूं मैं सिर्फ दूद और चिक्की तो अभी चिक्की खालूँगा थोड़े से ड्रैफ रूट्स हैं थोड़े गर के लड़ू हैं तो लंच तक का टाइम निकल जाएगा तो अभी चलता हूं ओफिस में और कान में पेन कम निवाया है अभी हीर ड्रोप लाया हूं मैं अभी ओफिस में बैठके डालूँगा थोड़े देर तो असर हो रहा है उसका लेकिन थोड़े देर बाद फिर एसी पेन स्टार्ट हो जाता है तो भी लंच टाइम हो गया है और आज जो यह प्रोजेक्ट है इंफिनिटी प्रोजेक्ट यह आज खतम हो जाएगा आज इंफिनिटी प्रोजेक्ट कम्प्लेट हो जाएगा अब इस ट्रैंक्स ओ रहती है और अब इसाड़े तीन हुए है दो गंटे शी स्पीड से काम करूँगा तो आज शाम तक ही हो जाएगा पानी ले गया रहा हूं पानी पियेंगे और काम करेंगे तो अब कम्पनी से निकल रहा हूं तो अब कर लंच तक वो प्रोजेक्ट कम्प्लेट हो जाएगा हाफ डे में उसकी क्रोज चेक कर लूँगा कि कहीं पर कोई उतिया हूं है इतनी ड्रैंक्स में वो भी पता चल जाएगी तो अब ही एक्जेक्ट चेक्व जे रूम पर पहुंच गया हूं है अब ही वीडियो एडिटिंग करता हूं उसके बाद फिर और काम स्टार्ट करूंगा करें अब है अब है कि अब अब है कि अब है कि करें दीन से मेरे को काम भी आद थे लेकिन टाइम ही ने मिल रहा था लेकिन आज चल दी खाना पीना बना गए अभी एक तो इस लेंडर बरवा गिला रहा हूं और थोड़ा सा समान है तो वह समान लेकर आ रहा हूं अब मैं लिखोंगा एक चोटी सी पोईट्री उस पोईट्री का मैंने कल स्टेटस इंस्टाग्राम पे शेयर किया था उसका टाइटल है बच्चे से मरद स्टेटस में फोटो टाइटल और जो म्यूजिक था उसकी वज़े से मेरे कई दोस्तों को लगा कि काफी एगरसी पोईट्री है लेकिन नहीं पोईट्री में भी एस उसल बहुत ही नॉर्मल लाइन्स है जो टाइटल है बच्चे से मरद इसमें मरद का मतल मतलब वह नहीं है जो एक मूवी है मिताव बच्चन की उसमें बोल रखा है कि मरद को दर्दनी होता नहीं इवन मैं इस बात को तो एक पोईट्री में भी रिजेक्ट कर चुका हूं कि मरद है वह जिसे दर्दनी होता जूठी है फिल्मी कहानिया क्यों इनके सपनों में सोत इस पोईट्री में मरद का मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है कि मरद है वह जिसे दर्दनी होता मरद का मतलब है maturity कैसे आप मर्द बनोगे मतलब कैसे आप mature बनोगे mature तो सब को उनाए पड़ता है एज के साथ साथ लेकिन एक बच्पना वह सब को अपने अंदर जिन्दा रखना चाहिए कोई बच्चा होता है ना तो किसी से नराज होता ना वो किसी से ज्यादा देर तक नराज रहता तो मतलब ये चीज़ हमें ता उमर रखनी चाहिए ऐसा कुछ ही है उस poetry में अभी complete नहीं हुए है मैं उसको आज complete करने कोशिश करूँगा poetry की एक line है जब आखों में थामने आ जाए तुझे सारे दरद समझ ले ना छोटे तु भी बनने लगा है बच्चे से मरद विलाल इस व्लोग को करता हूं यहीं पे end मिलते हैं बहुत जल्द thanks for watching